देख सकते हैं यह तिन तरहा बदा मुमा बनाएं है कंशे क्या की हैं इस वीडियो के मादि हम से आपको पूरेawning रेश्पी आगे मिल जाएंगे देखिए दोस्तो आज चोकलेट बदाम बना रहे हैं मैंगो चोकलेट बदाम यह देख सकते हैं चोकलेट डिप बदाम कह सकते हैं चाहे चोकलेट बदाम कह सकते हैं यह चोकलेट में डिप करके बनाए जाता है मोल्ड में यह मैंगो हमारा चोकुलेट है आप देख सकते हैं यह देख सकते हैं इसको फिरीज में अब फ़रा ठंडा होने के लिए रख दिये हैं दस मिन्ट बाद हम फिर से इसको निकालते हैं फिर आपको हम बताएंगे अब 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 देख सकते हैं हम इसको मोल्ड में से इस तरीके से हम छुरा के अलग किये हैं कि अब देख सकते हैं कितने सारे बदाम बनाएं हैं मैंगो बदाम है यह देख सकते हैं यह हमारा मैंगो बदाम देखिए धेर सारे मैंगो बदाम बनाएं हैं और इसको देखिए कैसे छोड़ाते हैं इस तरीके से मोल्ड लेना है इस मोल्ड के अंदर से चोकलेट डालना है एक एक बदाम डिप करना है इस तरीके से एक बदाम लेना है इस में रखना है आप देख सकते हैं किस तरीके से हम बनाते हैं मैंगो डिप बदाम इसी तरीके स्कॉब लेके डिस्पले में ट्रे में ऐसे सजाना है यह देख सकते हैं जैसे चार मिंट फिरिज में रखने के बाद निकाल लेना इनको और इस तरीका से इसमें सैनिंग आएगा आप देख सकते हैं आज हम चोकलेट मोल्ड में बदाम चोकलेट डिप की यह हुए बनाए हैं कैसे क्या किया है आपको हम इस वीडियो में दिखाते हैं आप देख सकते हैं यह एस्टोगरी फ्लेवर का है यह मोटे का चोकलेट है इसी में अब इसको हम डिप करेंगे इस तरीके से चोकलेट इसमें डालना है यह केक आलमंड इसके अंदर डिप करना है अब इसको हम ख्रीज में यूज रहे होगी हम पांच मेंट के लिए इसमें ख्रीज रहे हैं इसमें रख देंगे ताकि यह ठंडा हो जाए फिर अच्छी तरीके से सैनिंग आए यह हमारा सारे फिरीज में है पांच मेंट के बाद हम वीडियो को फिर से स्टार्ट करते हैं यह फिरीज में निकालने का बाद दोस्तों देख सकते हैं इस तरीके से इनको छुरा लेना है इस तरीके से इसको निकालके यह हो गया इस्टोवरी फ्लेवर चोकलेट टीप बदाम अब इसको हम डिस्पलेए पे लेंगे यह यह इस्टोवरी बदाम हो गए है आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए कैसे हमारा चोकलेट बदाम इस्टोवरी बदाम मैंगो बदाम यह हम ओल फ्लेवर का बदाम बनाते हैं खिलाल हम आपको डेमो के लिए और घर में बनाने के लिए हम यह छोटे छोटे रेस्पी आपको बता देते हैं ताकि आप घर में भी बना सकते हैं इस तरीके की जैसे देख सकते हैं हमारा इस्टोवरी आगे हैं यह हमारा वाइट आगे यह हमारा मैंगो आगे हैं यह हम तिनु बनाएं हैं कैसे क्या कि इस वीडियो के मादेम से आपको पूरे जानकारी मिल जाएंगे देख सकते हैं वो खाने में भी बहुत बरिया टेस्ट है आप खा के भी देखिए और बना के भी घरों में भी देखिए हमारा फुल वीडियो देखिए कैसे बनाएं और कैसे साइनिंग है ऐसे तरह का साइनिंग आना चाहिए चोकलेट में देख यह लाइट मार रहा है आपको पूरे रेश्पी आगे मिल जाएंगे आपको पूरे रेश्पी आगे मिल जाएंगे